आरएसएस देशभक्ति की सबसे बड़ी पाठशाला है दुनिया की। बीच में जो लोकसभा के 2019 के चुनाव हुए, 26 के 26 सीट जीते, आठ उपचुनाव हुए विधानसभा के, उसमें भी, और वो कांग्रेस के थे सीट्स, जहाँ बीजेपी नहीं जीतती थी, और वो आठ के आठ सीटों बीजेपी ने जीत ली, और ये चौथी विजय है स्थानीय निकायों का, बहुत जबरदस्त है। नगर पालिकाओं में भी इक्यासी नगर पालिकाओं में, क्योंकि ये सेमी अर्बन एरियाज है, तो इक्यासी नगर पालिकाओं में बहत्तर जगह बीजेपी जीती है नगर पालिकाओं को, और कांग्रेस को केवल एक मिली है। और उसमें भी कांग्रेस की दुर्दशा समझने लायक है। अठारह नगर पालिका में उनको जीरो सीट मिली है। बावन नगर पालिकाओं में वो दस का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाए। केवल बारह नगर नगर पालिकाओं में वो दो डिजिट में है। तो ये जो निर्णय है, और उसके भी कुछ और पहलू है। कांग्रेस ने पूरी ताकत लगाकर इस बार अपने दिग्गज नेता, कुछ विधायक तो खुद खड़े रहे नगर पालिका के चुनाव में, और कुछ उनके परिवार के सदस्य खड़े रहे, लेकिन ऐसे सारे उम्मीदवार हार गए। गुजरात के आणंद जिले में पेटलाद सीट पर कांग्रेस के विधायक है निरंजन पटेल, वो नगर पालिका के चुनाव में दो सीटों पर चुनाव लड़ रहे थे, क्योंकि उनको यकीन था कि एक जगह ही आऊंगा, दूसरी जगह नहीं आऊंगा, लेकिन दोनों जगह हार गए। नगर पालिका seat, a sitting Congress MLA loses in his own constituency in municipal elections. दूसरे एक विधायक अश्विन कोटवाल, उनके पुत्र लड़ रहे थे, वो भी हार गए। तीसरे एक विधायक है विक्रम माडम और पूजा वंश चौथे विधायक, और एक पांचवें भी है पूनम भाई परमार, इनके भी फैमिली मेंबर्स चुनाव पूरी तरह से हार गए हैं। अर्जुन मोढवाडिया जो पूर्व अध्यक्ष है, अभी राज्यसभा में है, उनके भाई ने चुनाव लड़ा, वो भी हार गए।
जो वहाँ भारतीय ट्राइबल पार्टी है, नई पार्टी है, उसके अध्यक्ष है छोटू वसावा, उनके पुत्र दिलीप वसावा भी हार गए। और पूरे ट्राइबल बेल्ट में ये चुनाव हुआ और ट्राइबल बेल्ट में सभी जिला परिषद, पंचायत समिति और नगर पालिका क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी को शानदार सफलता मिली। और इसलिए इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ है कि लोगों का नरेंद्र मोदी जी पर प्यार और विश्वास कायम है। इन चुनाव नतीजों का अर्थ है कि विकास और काम के लिए मतदाता वोट करते हैं। इस विजय का अर्थ है कि ये किसानों का वोट है, किसान खेती के सुधारों के साथ है। यह ऐसी विजय नहीं मिली है। कांग्रेस ने पूरे ग्रामीण इलाकों में केवल एक मुद्दा चलाया, खेती के नए कानून। यह तो मूलभूत सुधार, अच्छे सुधार है, किसानों के फायदे में है। गुजरात का वर्डिक्ट आ गया कि ये किसानों के फायदे में है। और कांग्रेस ने तो नगर निगमों में और नगर पालिका में गैस, कुकिंग गैस लेकर एलपीजी गैस का ही स्टेज बनाते थे और एलपीजी गैस पर ही माइक रखते थे। सब नाटक की है, लेकिन कुछ दाल नहीं गली, कुछ भी नहीं साध्य हुआ। निगेटिव कैंपेन जनता को पसंद नहीं है। और जिस तरह से कल या पिछले सप्ताह जिस तरह से आसाम में राहुल गांधी ने गुजरात की बदनामी की, गुजरात के व्यापारी ऐसा कहकर जो आसाम में भाषण किया, ये निगेटिव कैंपेन जनता को पसंद नहीं है। और या हमारी जो पार्टी सीआर सीआर पाटिल अभी अध्यक्ष है, सीआर पाटिल के नेतृत्व में जो टीम है, उन्होंने जो पन्ना प्रमुख यानी स्थानीय चुनाव में भी इतना पार्टी एक्टिव थी कि गृहमंत्री अमित शाह भी अपने बूथ में अपने बूथ में पन्ना प्रमुख एक पन्ना उनके पास है, यानी 25 मतदाताओं को बुलाकर उनको वोटिंग के लिए आग्रह करना, ये काम हमारे गृहमंत्री भी करते हैं। तो ये बीजेपी है, जिस तरह से पन्ना प्रमुख, संगठन का पूरा टीम और विजय रूपाणी जी के नेतृत्व में पूरा मंत्रिमंडल, सारे विधायक, जिस तरह से झोंक दिया उन्होंने, उसका नतीजा है कि लोग काम, विकास, कृषि कानून सुधार, इसके पक्ष में लोगों ने वोट दिया है। और ये समझने लायक महत्वपूर्ण मुद्दा है। और ये अकेला वहां मिला नहीं है। जैसे आपको पता है, पिछले साल बिहार का चुनाव में हमने जीता, बाद में उपचुनाव हुए 11 राज्यों में, उत्तर मध्य प्रदेश में 19 जीते 28 में से, गुजरात में 8 के 8 जीते, उत्तर प्रदेश में 7 में से 6 जीते, मणिपुर से मणिपुर में 5 में से 4 जीते, कर्नाटक में दोनों सीटें जीती और तेलंगाना की एक ही सीट थी, वो भी बीजेपी को मिली, जो पूरे टीआरएस के परिवार में ही है, केसीआर के परिवार में ही वो सीटें होती थी। उसके सिवा लद्दाख ऑटोनॉमस काउंसिल में हमें जय मिला। ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में हम 5 थे, वहां से 48 बन गए। राजस्थान पंचायत समिति, जिला परिषद, ब्लॉक पंचायत, सभी जगह जबरदस्त विजय मिला। असम के बोडो टेरिटोरियल काउंसिल में विजय मिला। गोवा की जिला परिषद में 48 में 33 सीटों पर विजय मिला। केरल के स्थानीय चुनाव में बीजेपी का वोट शेयर 15 हो गया और अच्छा प्रदर्शन किया। जम्मू कश्मीर में सबसे बड़ी पार्टी 75 सीटें जीतकर बीजेपी हुई। अरुणाचल में एक तरफा विजय मिला है और ये गुजरात में भी एक तरफा है। लोग दे, लोग देश की भलाई चाहते हैं और लोग मोदी जी का विकास का मॉडल और खासकर दूसरे कार्यकाल में जिस तरह से वो समाज में सुधार, देश के कानून व्यवस्था में और बाकी में प्रमुख सुधार ला रहे हैं अर्थव्यवस्था में, इसका परिणाम देश के लिए अच्छा होगा, ये जनता को विश्वास है। और इसीलिए ये चुनाव का स्थानीय चुनाव था, लेकिन इंपॉर्टेंट था, और इसलिए इससे एक मैसेज मिलता है देश भर के लिए, किसानों के लिए भी, बाकी लोगों के लिए भी। और इसलिए ये आज मैंने विषय रखा। हाँ,
सर, राहुल गांधी ने कहा है कि जो इमरजेंसी लगाई गई थी, आखिरकार पूर्व कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने माना कि ये गलती थी। अब सवाल ये है कि इतने सालों बाद उनको क्यों ये मानना पड़ा कि ये गलती है, इसके क्या मायने हैं?
इस पर मैं आज ज्यादा टिप्पणी नहीं करना चाहता। उसका जो अगला वाक्य है वो बहुत महत्वपूर्ण है। वो है कि उसमें हमने इंस्टीट्यूशन को कोई तकलीफ नहीं दी, सारे इंस्टीट्यूशंस बंद किए, सारा संगठन की आजादी खत्म की, सारे पार्टियों पर एक तरह से बैन आ गया, सारे एमपीज और एमएलएज को भी गिरफ्तार किया, लाखों लोगों को बंदी में डाला और उसके साथ-साथ न्यूज़पेपर की आजादी खत्म की। इंस्टीट्यूशन को हमने नहीं बिगाड़ा, ये कहना हास्यास्पद है।
सर, सर मेरा सवाल है। हाँ सर, राहुल गांधी, राहुल गांधी पर ही है सर। राहुल गांधी ने आरएसएस की तुलना पाकिस्तान में जो कट्टरपंथी मदर, मदरसे हैं जो जिहाद सिखाते उनसे की है और कहा है आरएसएस एक खास तरह की विचारधारा।
राहुल गांधी को आरएसएस समझने में बहुत समय लगेगा।
पराशर जी आपको सर।
सर ये थोड़ा डिटेल में बता दीजिए, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान में मदरसों का जिस तरह से इस्तेमाल किया गया, आरएसएस वही काम देश में कर रही है।
आरएसएस देशभक्ति की सबसे बड़ी पाठशाला है दुनिया की। दुनिया में उसका आदर है और भारत में इसकी भूमिका है। लोगों को, लोगों में अच्छा परिवर्तन लाना और लोगों को देशभक्ति के लिए प्रेरित करना, यही संघ करता है।
सर, कांग्रेस ने एक ट्वीट किया है कि नेताजी ने जिस तिरंगे की लड़ाई लड़ी, आजादी के बाद विभाजनकारी मानसिकता ने उस तिरंगे को नकार दिया। सीधे तौर पर आपके ऊपर सवाल।
ऐसा है, कांग्रेस अब ट्वीट ट्वीट करने वाली ही पार्टी रह गई है, तो उसका क्या जवाब दें?
गुजरात में आम आदमी पार्टी ने जो परफॉर्मेंस दिखाया make some difference.
क्या परफॉर्मेंस है? What made सब difference? Congress has lost whole ground. उसमें से थोड़े कण किसी को मिले, उसका थोड़ा ही विश्लेषण होता है।
इनकम टैक्स की रेड्स हुई हैं तापसी पन्नू पर, अनुराग कश्यप पर। कांग्रेस का ये कहना है जो जो बीजेपी की आलोचना करते हैं उन्हीं को बीजेपी टारगेट करती है।
ये तो हद हो गई। जिस, जिसका भी बारे में इनकम टैक्स या जाँच एजेंसियाँ को जानकारी मिलती है क्रेडिबल, उसी का जाँच एजेंसी जाँच करती है और बाद में कोर्ट में ही मसला जाता है। ऐसा थोड़ा ही है। तो बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों। अभी हो गया ना, आपका सवाल दूसरे ने पूछा।